लेकिन दीदी आग्रह करती है और वे सभी लिफ्ट से जाते हैं, जहाँ उनकी मुलाकात सेन मैडम से होती है। इस फ्रेम में तीन चित्र हैं। पहले चित्र में प्रिया और रोहन लिफ्ट में हैं और सेन मैडम भी उनके पास खड़ी हैं। मैडम के हाथ में एक किताब है। प्रिया कहती है,
सुप्रभात सेन मैडम।
रोहन उत्साह से भरकर।
अरे वाह, आईना।
घोषणा के लिए स्पीकर, पकड़ने के लिए ग्रैब बार्स और उभार बिंदु वाले बटन। यह तो एक अंतरिक्ष यान जैसा लग रहा है।
सेन मैडम हँसते हुए कहती हैं।
हाँ हाँ रोहन, यह बिंदु ब्रेल लिपि में लिखी गई संख्याएँ हैं। यदि कोई देख नहीं सकता तो वह उन्हें छूकर सरलता से लिफ्ट का उपयोग कर सकता है। जो देख नहीं सकते, वह ब्रेल लिपि की मदद से लिख पढ़ सकते हैं।
दूसरे चित्र में लिफ्ट के ब्रेल बटन वाले बोर्ड के पास खड़ी प्रिया सोच रही है।
जो सुन नहीं सकते उनके लिए टीवी पर सांकेतिक भाषा के जैसे हैं ये ब्रेल बटन।
तीसरे चित्र में एक संदेश है और यह संदेश है, क्या आपको पता है सभी के लिए सुगम्यता आवश्यक है। सुगम्यता सभी के लिए मददगार है। आसपास की सभी जगहों को सुगम्य बनाने से बुजुर्गों, बच्चों, गर्भवती महिलाओं, गोदी में शिशु के साथ यात्रा करने वालों, बीमार या घायल व्यक्ति या दिव्यांगजन भी लाभान्वित होते हैं। सुगम्यता स्वतंत्र रूप से जीवन व्यतीत करने के अधिकार के साथ-साथ सुरक्षा भी प्रदान करती है।